Aishwarya rai और अभिषेक बच्चन की शादीशुदा जिंदगी को लेकर तमाम तरह की अटकलें लंबे समय से लगाई जाती रही हैं। बीते दिनों ऐसे दावे भी किए गए कि दोनों तलाक लेने जा रहे हैं। हालांकि इन खबरों में कोई सच्चाई नहीं है और ना ही किसी तरह की आधिकारिक पुष्टि हो सकी है। बच्चन फैमिली को लेकर समय-समय पर लगाई जाती रही अटकलों के बीच अब अमिताभ बच्चन ने अपने ब्लॉग पर एक नोट पोस्ट किया है। उन्होंने इसमें अटकलों के संदर्भ में ही बात की है। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन सोशल मीडिया पर नियमित रूप से पोस्ट साझा करने के साथ-साथ ब्लॉग लेखन भी करते हैं। अपने हालिया ब्लॉग में उन्होंने कुछ ऐसा लिखा है जो अब खबरों में छा गया है। दावा किया जा रहा है कि बिग बी ने ब्लॉग के जरिए अपने बेटे और बहू के रिश्ते को लेकर लगाई जा रही अटकलों पर पहली बार चुप्पी तोड़ी है। बिग बी ने ब्लॉग की शुरुआत इस तरह की है कि अलग दिखने और जीवन में इसकी उपस्थिति पर यकीन करने के लिए बहुत साहस, दृढ़ विश्वास और ईमानदारी की दरकार होती है। मैं अपने परिवार को लेकर बहुत कम ही बोलता हूं क्योंकि वो मेरा अधिकार क्षेत्र है। मैं इसकी निजता को बनाए रखता हूं। बिग बी ने आगे लिखा कि अटकलें तो अटकलें ही हैं, वो बिना वेरिफिकेशन के असत्य अटकलें हैं। वेरिफिकेशन चाहने वाले अपने पेशे के लिए प्रमाण मांगते हैं। मैं तो उनकी पसंद के पेशे में होने की उनकी इच्छा को चुनौती नहीं दूंगा और मैं समाज की सेवा में उनकी कोशिशों की तारीफ ही करूंगा। लेकिन असत्य या प्रश्न चिन्ह लगी कुछ चुनिंदा जानकारियां उनके लिए कानूनी सुरक्षा हो सकती है जो सूचना देते हैं, लेकिन संदिग्ध भरोसों का बीज भी इसी प्रतीक के साथ रोपा जाता है जिसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन ने अपने ब्लॉग में प्रश्न चिन्ह का हवाला देते हुए लिखा है, प्रश्न चिन्ह के साथ आप जो चाहें लिखें, अभिव्यक्त करें, लेकिन अब आप उसके बाद प्रश्न चिन्ह लगाते हैं तो आप न केवल ये कह रहे होते हैं कि लिखा हुआ संदिग्ध हो सकता है, बल्कि आप गुप्त रूप से ये भी चाहते हैं कि पाठक उस पर विश्वास करें और उसे आगे बढ़ाएं, जिससे वो फिर से मूल्यवान साबित हो जो आपने लिखा है। आपको बता दें कि ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन की तलाक की खबरों के बीच अमिताभ बच्चन ने गुरुवार को अपने परिवार और निजी मुद्दों को लेकर एक ब्लॉग शेयर किया है। उन्होंने उसमें लिखा है कि मैं परिवार के बारे में बोलने से बचता हूं, लेकिन कुछ लोग इन मुद्दों को अपना फायदे के लिए उड़ाते हैं। अमिताभ बच्चन ने पोस्ट में बेटे और बहू का जिक्र तो नहीं किया, लेकिन उनकी पोस्ट को तलाक के मुद्दे से जरूर जोड़ा जा रहा है। दरअसल ऐश्वर्या ने बुधवार देर रात बेटी आराध्या के तेरहवें बर्थडे सेलिब्रेशन की तस्वीरें शेयर की। आराध्या का जन्म सोलह नवंबर को हुआ था और इसके सेलिब्रेशन में बच्चन परिवार से कोई भी शामिल नहीं हुआ। फोटो सामने आई तो ऐश्वर्या अभिषेक के तलाक की खबरें भी ज्यादा फैलने लगी। कुछ घंटों बाद ही अमिताभ बच्चन का ब्लॉग भी सामने आया और उन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा कि मैं अपने परिवार के बारे में सार्वजनिक रूप से बहुत कम बात करता हूं क्योंकि मुझे सीमाओं का सम्मान करना और दूरी बनाए रखना जरूरी लगता है। लेकिन आजकल अफवाहें बिना सत्य जाने ही बनाई जाती हैं। इतना ही नहीं, फिर उसका इस्तेमाल अपने फायदे के लिए किया जाता है। अटकलें सिर्फ अटकलें होती हैं जो बिना पुष्टि के होती हैं। पुष्टि करने का काम वो लोग करते हैं जो अपने काम और प्रोफेशन को सही साबित करना चाहते हैं। मैं उनके इस प्रोफेशन में होने की इच्छा को चुनौती नहीं दूंगा और उनके समाज की सेवा करने के प्रयास को सराहना करूंगा।
उन्होंने आगे लिखा कि आप किसी भी जानकारी में प्रश्न चिन्ह का उपयोग करके अपने लिए तो एक सुरक्षा की दीवार खड़ी कर लेते हैं। आपका मतलब तो सीधा होता है कि आपका लिखा हुआ एक सवाल है, लेकिन आप मन ही मन में ये चाहते हैं कि रीडर्स इसे सच माने ताकि आपकी बात को महत्व मिले और ये बार बार दोहराई जाए। आपका कंटेंट सिर्फ उस एक पल के लिए नहीं होता, बल्कि कई पल के लिए होता है। जब कोई उसे पढ़ता है और फिर उस पर टिप्पणी करता है तो इसका मतलब ये है कि इस चीज़ को आगे बढ़ाया जा रहा है। इससे आपका तो काम खत्म हो जाता है, लेकिन इस चीज़ का किसी व्यक्ति या परिस्थिति पर क्या असर पड़ेगा इसका ख्याल नहीं रखा जाता। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।